नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का bharatdastak के ऊपर। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, नगीना सीट के ऊपर Chandrashekhar आजाद का समर्थन किसी भी गठबंधन ने नहीं किया, यानी कि इंडिया गठबंधन ने नहीं किया, नहीं Akhilesh यादव ने किया, बल्कि Akhilesh यादव ने तो नगीना सीट के ऊपर अपना समाजवादी पार्टी का प्रत्याशी मनोज कुमार को उतार दिया। अभी तक आपने देखा होगा और सुना होगा कि Chandrashekhar आजाद लगातार न्यूज में कह रहे हैं या मीडिया में कह रहे हैं कि महलों वाले और जो परिवारवाद से आए हुए लोग हैं वो मेरी मेहनत, मेरा समर्पण, मेरी लड़ाई नहीं समझ पाएंगे। मैं अपनी लड़ाई अपने दम पर और अकेले लड़ूंगा और अकेले जीतूंगा। तो दोस्तों, आपने देखा अभी तक Chandrashekhar आजाद का जवाब। अब देखिए Chandrashekhar आजाद के सवाल पर Akhilesh यादव ने क्या बोला। क्या कारण था कि Akhilesh यादव ने Chandrashekhar आजाद को नगीना सीट के ऊपर समर्थन नहीं दिया और अपना प्रत्याशी उतार दिया? इसका जवाब खुद Akhilesh यादव ने दिया है। एक्सक्लूसिव bharatdastak पर आप देख पा रहे हो। तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी की अभी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए। तो दोस्तों, Akhilesh यादव पहुंचे थे एबीपी न्यूज के एक कार्यक्रम में, तो एंकर ने उनसे कई सवाल पूछे, इंडिया गठबंधन को लेकर, योगी को लेकर, मोदी को लेकर, यूपी की राजनीति को लेकर, देश की राजनीति को लेकर। फिर एक सवाल यह भी पूछा कि आपने नगीना सीट के ऊपर Chandrashekhar आजाद का साथ क्यों नहीं दिया, उनको समर्थन क्यों नहीं दिया, क्योंकि कई जगह Chandrashekhar आजाद के साथ आप देखे गए हैं, आपके बीच में मित्रता अच्छी है और Chandrashekhar भी पिछले उपचुनावों में आपका साथ दे चुके हैं, तो आपने नगीना सीट पर Chandrashekhar का साथ क्यों नहीं दिया? तो क्या बोले Akhilesh, वीडियो देखिए।
Chandrashekhar को भी आपने नगीना से उम्मीदवार नहीं बनाया।
क्योंकि अब हमारा जो अनुभव रहा है, जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादियों ने, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाभ लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास देकर के नहीं गए। इसलिए बहुत सावधान है हर चीज से।
दोस्तों, इस सवाल के जवाब में आपने देखा कि Akhilesh का साफ-साफ कहना है कि जो भी व्यक्ति आता है वह समाजवादी पार्टी से लाभ उठाकर चले जाता है, वो अपने स्वार्थ के लिए समाजवादी पार्टी में आता है, समाजवादी पार्टी से लाभ लेता है और समाजवादी पार्टी को बिना किस, आ, कुछ लाभ दिए, बिना आ, कुछ दिए ही चला जाता है। इससे हमें बहुत नुकसान होता है, इसलिए हमने इस बार सोच समझकर यह निर्णय लिया है। यानी कि Chandrashekhar आजाद को Akhilesh यादव उन्हीं लोगों में गिन रहे हैं जो स्वार्थी होते हैं, जो गद्दार होते हैं। वो किसी पार्टी, दल या गठबंधन में केवल जीतने के लिए और लाभ लेने के लिए जाते हैं। उन लोगों में Chandrashekhar आजाद की गिनती Akhilesh यादव कर रहे हैं। आप वीडियो के माध्यम से साफ-साफ समझ सकते हैं। और उनका यह भी कहना था।
हमने इस बार बहुत सोचा और समझा है, इसलिए हमने अब बहुत सोच समझकर ऐसा निर्णय लिया है और इसीलिए कई लोगों का समर्थन नहीं किया और अपने इंडिया गठबंधन के साथ हम आगे जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा अखिलेश यादव जी के इस बयान को लेकर कि Chandrashekhar वो व्यक्ति नहीं है जो लाभ ले ले, जो स्वार्थी हो, जो गद्दार हो, वो आपके साथ आए फिर आपको धोखा देके किसी और दूसरे दल में चले जाए या फिर दूसरे गठबंधन में चले जाए। वो व्यक्ति स्वाभिमानी है, वो व्यक्ति लड़ने वाला है, वो व्यक्ति को दर्द है अपने समाज का, इसीलिए वो आपसे समर्थन मांग रहा था नगीना सीट पे। हालाँकि ये आपके गठबंधन, इंडिया गठबंधन और आपकी पार्टी का फैसला है, आप उन्हें समर्थन दे या न दे, इसमें आपकी राय ज्यादा मजबूत होती है या फिर ये आप, आपके ऊपर ही डिपेंड करता है आप क्या चाहते हो। लेकिन Chandrashekhar को लेकर अखिलेश यादव का यही बयान था कि हम लोग हर किसी को इस बार सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि जो भी आता है वो समाजवादी पार्टी में स्वार्थ लेता है, समाजवादी पार्टी से सब कुछ ले लेता है, लाभ ले लेता है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ भी देता नहीं है। तो आप क्या कहते हो इसको लेकर नीचे कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएँ आने वाली वीडियो की हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले देखने के लिए। देखता रहा करिए bharatdastak, बहुजनों की हर खबर आपके घर तक।